हमारे नए वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब के ऐप पर बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
Welcome back दोस्तों, मैं हूं राघव। इस वीडियो में हम बात करेंगे फेस वैल्यू के बारे में। फेस वैल्यू क्या है? share के रेफरेंस में यह जानना बहुत ही आवश्यक है कि फेस वैल्यू क्या है। किसी share की वैल्यूएशन अथवा market रेट से इसका क्या संबंध। यहाँ हम ये भी समझेंगे कि किस तरह share स्प्लिट होते हैं, तो इसका share की फेस वैल्यू पर क्या असर पड़ता है और share के स्प्लिट होने पर उसके market रेट पर क्या असर पड़ता है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। फेस वैल्यू को हिंदी में अंकित मूल्य कहते हैं। फेस वैल्यू share की वास्तविक कीमत होती है जो कि share प्रमाण पत्र पर अंकित रहती है। यदि ए बी सी कंपनी की कुल share पूंजी दो करोड़ रुपया है और वह दस रुपए प्रति share के बीस लाख share जारी करती है तो दस रुपए ए बी सी कंपनी के share की फेस वैल्यू होगी। फेस वैल्यू को पार वैल्यू या केवल पार भी कहते हैं। अब यदि ए बी सी कंपनी का share market में लिस्टेड होने के बाद डिमांड बढ़ने के कारण share market में share बढ़कर पंद्रह रुपया हो जाता है तो अब इसे प्रीमियम वैल्यू या एबव पार कहेंगे। और यदि share की market कीमत घटकर आठ रुपए रह जाती है तो इसे डिस्काउंट वैल्यू या बिलो पार कहेंगे। दस रुपए के share की कीमत market में यदि दस रुपए है तो इसे एट पर कहेंगे। अक्सर share खरीदते समय खरीदार share की फेस वैल्यू चेक नहीं करते हैं। ध्यान दीजिए कि यदि ए कंपनी का एक रुपए फेस वैल्यू का share बीस रुपए में बिक रहा है और बी कंपनी का दस रुपए फेस वैल्यू का share बीस रुपए में बिक रहा है तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब यही होगा कि ए कंपनी का share अपनी फेस वैल्यू से बीस गुना कीमत पर बिक रहा है और बी कंपनी का share अपनी फेस वैल्यू से दो गुना कीमत पर बिक रहा है। यानी ए कंपनी का share बी कंपनी के मुकाबले अधिक प्रीमियम पर बिक रहा है। कंपनी अपने share की फेस वैल्यू को बदल भी सकता है। कंपनियां अपने share को स्प्लिट यानी विभाजित करके अपने फेस वैल्यू को बदल सकती हैं। इमेजिन कीजिए कि यदि आपके पास ए बी सी कंपनी के दस रुपए फेस वैल्यू के सौ share है और उसका market भाव पचास रुपए प्रति share है। कंपनी अपने share को स्प्लिट करके उनकी फेस वैल्यू को पांच रुपए प्रति share कर देती है। ऐसी स्थिति में कंपनी आपके दस रुपए फेस वैल्यू वाले सौ share को पांच रुपए फेस वैल्यू के दो सौ शेयरों में परिवर्तित कर देगी। अब आपके शेयरों का market रेट भी कम होकर पच्चीस रुपए प्रति share के आसपास हो जाने की संभावना है। अधिकतर share स्प्लिट होने के बाद शेयरों का market रेट उसी अनुपात में नहीं घटता जिस अनुपात में फेस वैल्यू वाले घटते हैं। इसलिए संभावना है कि इस उदाहरण में स्प्लिट होने के बाद share की market रेट पच्चीस रुपए से अधिक होगी। अक्सर कंपनियां अपने शेयरों की market में कीमत बहुत अधिक हो जाने पर शेयरों को स्प्लिट करती हैं, जिससे उनके शेयरों की कीमत छोटे इन्वेस्टरों की पहुंच में रहे और वे इन शेयरों में निवेश कर सकें। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.